गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज की हमारी क्लास phrasal verb की होने वाली है, जिसमें हम कुछ phrasal verb का मीनिंग देखेंगे और उसका सेंटेंस में यूज़ देखेंगे। वर्ब में जब प्रेपोजिशन या एडवर्ब जुड़ता है तब phrasal verb बनती है और phrasal verb का अपना अलग मीनिंग होता है। phrasal verb वर्ब की किसी भी फॉर्म के साथ बनाया जा सकता है, उससे उसका टेंस चेंज हो जाएगा पर मीनिंग पे कोई असर नहीं पड़ेगा। तो सबसे पहली phrasal verb हो जाएगी call फॉर। इसका मीनिंग हो जाएगा टू डिमांड और नीड समथिंग, यानी किसी वस्तु की मांग करना या उसकी ज़रूरत होना। सेंटेंस में यूज हो जाएगा his master called for an explanation of his conduct, यानी उसके स्वामी ने उसके आचरण की व्याख्या करने की मांग की। तो call फॉर यानी किसी चीज़ की मांग करना। नेक्स्ट phrasal verb है call आउट। इसका मीनिंग हो जाएगा to ask somebody to come specially to an emergency, यानी संकट के समय में किसी को बुलाना। इसका सेंटेंस में यूज हो जाएगा the child called out for help, यानी बच्चे ने सहायता के लिए पुकारा। तो call आउट यानी संकट के समय में किसी को बुलाना। नेक्स्ट phrasal verb है call इन। इसका मतलब होता है समन या सेंड फॉर, यानी बुलाना या मंगवाना। Call in a doctor immediately, यानी एक डॉक्टर को तुरंत बुलाओ। तो call इन यानी बुलाना। और the librarian called in all books, यानी लाइब्रेरियन ने सारी किताबें मंगवाई है। तो called इन का एक मतलब तो होता है मंगवाना और दूसरा मतलब होता है बुलाना। नेक्स्ट है call ऑन, यानी विजिट समबडीज हाउस और ऑफिस, यानी किसी से मिलने जाना, शॉर्ट विजिट। तो call ऑन यानी किसी से मिलने जाना। He called on me yesterday, यानी वह मुझसे कल मिलने आया था। तो called ऑन यानी किसी से मिलने जाना। नेक्स्ट phrasal verb है call अप, यानी टू टेलीफोन समबडी और order somebody to join the army, navy और एयरफोर्स, यानी किसी को फ़ोन करना या सेना में भर्ती होने का आदेश देना। I called up Mahesh and gave him the news, मैंने महेश को फ़ोन किया और उसको वो न्यूज़ दी। तो call अप का एक मीनिंग तो हो गया किसी को फ़ोन करना, दूसरा हो जाएगा he was called up when war began, जब लड़ाई शुरू हुई तब उसको सेना में भर्ती होने का आदेश दिया गया। तो called अप का दूसरा मीनिंग हो जाएगा सेना में भर्ती होने का आदेश देना। तो call से रिलेटेड हमने पांच phrasal verb देखी है। call फॉर यानी किसी वस्तु की मांग करना या उसकी ज़रूरत होना। दूसरा call आउट यानी संकट के समय में किसी को बुलाना। call इन यानी बुलाना या मंगवाना। call ऑन यानी किसी से मिलने जाना। और call अप यानी किसी को फ़ोन करना या सेना में भर्ती होने का आदेश देना। तो जब किसी को फ़ोन करते हैं तब call अप होता है, ठीक है, याद रखना। अब हम carry वर्ब से बनने वाली phrasal verb देखेंगे। carry वर्ब का मीनिंग होता है किसी चीज़ को एक उठाकर एक जगह से दूसरी जगह ले जाना, पर जब इसमें प्रेपोजिशन या एडवर्ब जुड़ेंगे तब इसका अलग-अलग मीनिंग निकलेगा। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले phrasal verb है carry ऑन। इसका मीनिंग वैसे ज़्यादातर लोगों को पता होगा। इसका मीनिंग होगा टू कंटिन्यू यानी जारी रखना। Please carry on your work यानी अपने काम को जारी रखिए।
carry verb से बनने वाली नेक्स्ट phrasal verb है carry आउट। इसका मीनिंग हो जाएगा टू एग्जीक्यूट और टू ओबे, यानी किसी योजना को क्रियान्वित करना, लागू करना या आदेश का पालन करना। इसका पहला यूज हो जाएगा he agreed to carry out my orders, यानी वह मेरे आदेशों का पालन करने के लिए सहमत हो गया। तो carry आउट यानी आदेशों का पालन करना। नेक्स्ट यूज हो जाएगा we have to carry out our plan now, यानी हमें अप, हमें अपनी योजनाओं को अभी क्रियान्वित करना है या लागू करना है। तो carry आउट का एक मीनिंग तो हो गया किसी योजना को क्रियान्वित करना, दूसरा यूज हो गया आदेश का पालन करना। नेक्स्ट है carry अवे। इसका मीनिंग हो जाएगा to be so excited that one is deprived of self control, यानी इतना ज़्यादा एक्साइटेड हो जाना कि उसको सेल्फ कंट्रोल ही खो जाए। और इसका दूसरा मीनिंग हो जाएगा टेक अवे, यानी ले जाना। तो इसका दो मीनिंग हो जाएगा carry अवे का, एक तो एक्साइटेड होना बहुत ज़्यादा और दूसरा ले जाना। इसका सेंटेंस में यूज हो जाएगा his son carried away all the money, उसका बेटा सारी जो मनी थी, सारा जो पैसा था वो कैरिड अवे यानी ले गया। phrasal verb है carry ओवर यानी टू पोस्टपोन यानी स्थगित करना। The proposal was carry over to the next meeting, यानी वो जो प्रस्ताव था नेक्स्ट मीटिंग तक स्थगित कर दिया गया। तो carry ओवर यानी टू पोस्टपोन यानी स्थगित करना। नेक्स्ट phrasal verb है carry off यानी टू किल और to succeed in doing something difficult या टू विन, यानी किसी को मार देना या किसी कठिन काम को करने में सफल होना या जीत जाना। तो इसका पहला यूज़ देखते हैं, many person were carried off by plague, यानी बहुत सारे जो लोग थे वो प्लेग से मारे गए। तो कैरिड ऑफ यानी मार देना। He carried off most of the prizes, यानी उसने ज़्यादातर प्राइज़ जीते। तो कैरिड ऑफ का दूसरा मीनिंग हो जाएगा जीतना, और इसका एक मीनिंग होता है किसी कठिन काम को करने में सफल होना। नेक्स्ट phrasal verb है carry थ्रू यानी कंप्लीट समथिंग और सपोर्ट टू the end, यानी पूरा करना किसी काम को या किसी को अंत तक सहारा देना। इसका सेंटेंस में यूज हो जाएगा one should carry through the undertaken work, यानी एक व्यक्ति को जो काम उसने हाथ में लिया है उसको पूरा करना चाहिए। तो carry थ्रू का एक मीनिंग तो हो गया पूरा करना। नेक्स्ट यूज हो जाएगा his hard work carry him through his all hard times, यानी उसकी कठिन मेहनत ने उससे उसके हर कठिन समय में आगे बढ़ाया या सपोर्ट किया। तो कैरी थ्रू का एक मीनिंग तो हो जाता है अंत तक सहारा देना, और दूसरा मीनिंग हो जाएगा carry थ्रू। तो कैरी से रिलेटेड भी हमने काफ़ी सारे phrasal verb देखे। कैरी ऑन का मीनिंग हो जाएगा टू कंटिन्यू यानी जारी रखना, carry आउट यानी आदेश का पालन करना या योजना को क्रियान्वित करना, carry अवे यानी बहुत एक्साइटेड हो जाना या ले जाना किसी चीज़ को, carry ओवर यानी स्थगित करना, कैरी ऑफ यानी मार देना, किसी काम को कर, किसी कठिन काम को करने में सफल होना या जीतना, और carry थ्रू यानी पूरा करना या अंत तक सहारा देना।
नेक्स्ट phrasal verb है कास्ट डाउन यानी डिप्रेस्ड या दुखी होना, दुखी, निराश या अवसादग्रस्त होना। He was much cast down by his loss यानी वह अपने नुकसान की वजह से या लॉस की वजह से बहुत निराश या अवसादग्रस्त हो गया। तो आपको मेरा काम पसंद आ रहा है तो प्लीज़ क्लास को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.